हेलो फ्रेंड्स, BongsTime पे आप सबको स्वागत है। आज रथ के शुभ अवसर पर मैं आपके लिए लेके आई हूँ लच्छा रबड़ी एंड गरम जलेबी की रेसिपी। ऐसे क्रिस्पी जलेबी बनाने के लिए मेरे रेसिपी को अंत तक ज़रूर देखें and like, share and comments करना ना भूलें। ऐसे और भी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लच्छा रबड़ी बनाने के लिए एक कढ़ाई में मैंने एक लीटर दूध ले लिया एंड उसको मैं पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से उबाल लिया। दूध को मैं थोड़ा सा गाढ़ा कर लूँगी। दूध थोड़ा गाढ़ा होने के बाद उसमें जो मलाई जमेगा उसको मैं ऐसे कढ़ाई के किनारे में लगा दूँगी। दूध में जितना भी मलाई जमेगा उस सभी को हमें ऐसे ही कढ़ाई के किनारे में लगाते रहना है। दूध का टेम्परेचर हाई लो करके ये मलाई हम लोग जल्दी से बना सकते हैं। ये प्रोसेस हमें तब तक करनी है जब तक ना कढ़ाई में हंड्रेड एम एल दूध बचा हुआ रहे। अभी कढ़ाई में 200 एम एल तक दूध बचा हुआ है तो मैं अभी इसमें टू टेबलस्पून शुगर ऐड कर दे रही हूँ। थोड़ा सा छोटा इलायची का पाउडर ऐड कर दे रही हूँ। अभी सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। एंड मुझे थोड़ा सा दूध ज़्यादा लग रहा है तो मैं इससे भी थोड़ा सा मलाई निकाल लूँगी। कढ़ाई में अभी सौ एम एल ही दूध बचा हुआ है। अभी मैं सारे मलाई को दूध में मिक्स कर दूँगी एंड मेरा रबड़ी रेडी हो जाएगा। मेरा लच्छा रबड़ी रेडी है। रबड़ी को मैं ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख दूँगी। अभी एक बड़ा सा बाउल में डेढ़ कप मैदा ले लिया। अभी मैदे में half teaspoon baking powder, one fourth teaspoon baking soda, four tablespoon दही एंड थोड़ा सा ऑयल ऐड करके मैदे को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी मैदे में थोड़ा थोड़ा गर्म पानी डाल के मैदे का स्मूथ बैटर बना लेना है। मैं यहाँ पे गर्म पानी की यूज़ कर रही हूँ ताकि दही, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा गर्म पानी के साथ मिक्स होके बैटर को जल्दी से फर्मेंट कर दे। फोर टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर दिया एंड इसको भी बैटर में अच्छे से मिक्स कर लिया। इस कॉर्नफ्लावर से ही जलेबी में क्रंची टेस्ट आएगा। अभी मैं बैटर को एक हैंड ब्लेंडर के हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि इसका सारे इंग्रेडिएंट्स आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए।
और बैटर में भी अच्छे से एयर घुस जाए। चाशनी बनाने के लिए एक बर्तन में मैंने दो cup sugar and one cup पानी ले लिया। मेरा शुगर थोड़ा सा कैरामलाइज्ड हो गया है, लेकिन इससे कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगा। शक्कर को हमें मेल्ट कर लेना है। शक्कर पे मैं one teaspoon lemon juice add कर दे रही हूँ। शक्कर पानी में घोल गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर दे रही हूँ एंड मेरा चाशनी रेडी हो गया है। तार के हिसाब से ये वन तार का चाशनी है। अब मैंने एक हर्षे सिरप का बॉटल ले लिया, उसमें मैं अभी बैटर को भर दे रही हूँ। एक फ्राइंग पैन में मैंने ऑयल गरम कर लिया है, उसमें अब मैं बैटर को स्प्रेड कर दे रही हूँ जलेबी के शेप में। जलेबी को तलने के लिए हमें पैन में हाफ इंच का ही ऑयल चाहिए। जलेबी को दोनों साइड से अच्छे से कड़क करके फ्राई कर लेना है। जलेबी दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो गया है तो उसे अब मैं चाशनी में डाल दे रही हूँ। जलेबी को चाशनी में ऐसे एक मिनट के लिए डुबो के रखना है। एक मिनट के बाद जलेबी को चाशनी से निकाल लेना है। ध्यान रखें, जलेबी को चाशनी में डालने के टाइम पे चाशनी थोड़ा गर्म रहना चाहिए एंड जलेबी भी गरम तेल से निकाल के डायरेक्ट चाशनी में डालना है। बाकी जलेबी को भी दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लेना है। फिर उसको चाशनी में डाल के चाशनी में एक मिनट रख के उसको चाशनी से निकाल लेना है। मैंने सारे जलेबी को तल लिया है। आप देख सकते हैं ये कितना क्रिस्पी बना है। आप देख सकते हैं जलेबी का कलर अंदर से भी चेंज हो गया है, मतलब जलेबी ने कितने अच्छे से चाशनी को एब्जॉर्ब किया। मेरा ठंडी रबड़ी एंड गरम जलेबी सर्विंग के लिए रेडी है। Don't forget to like, share and subscribe my channel.